Hello guys, welcome back to the Daily Dozze Box. तो दोस्तों, आज हम आप सभी के लिए वीडियो लेके आए हैं जवाहर navodaya vidyalaya से जुड़ा हुआ। कमेंट आ रहे थे बहुत सारे, लेकिन हमें मौका नहीं मिल रहा था क्योंकि हम इस समय व्यस्त हैं बहुत ज़्यादा। नवरात्रि चल रहे हैं और हमारा एक कार्यक्रम होता है हर साल, तो उसमें ज़्यादा व्यस्तता है और इस वजह से हम वीडियो नहीं बना पा रहे थे। लेकिन फिर भी हम वीडियो लेके आए हैं और एक सवाल का जवाब देंगे जिसमें एक लोगों ने कमेंट किया है, वो सीट और एडमिशन को लेकर कंफ्यूजन में है क्लास नाइन्थ के, कि अगर जवाहर navodaya vidyalaya में वो फॉर्म डालते हैं क्लास नाइन्थ में, उनके जिले में सीट नहीं है तो क्या होगा। ठीक है, दूसरी चीज, जो दूसरा सवाल ये है कि अगर उनकी कैटेगरी में सीट नहीं है तो क्या होगा। ठीक है, दोनों चीजों का जवाब हम अभी आपको दे देंगे। तो दोस्तों, अगर क्लास नाइन्थ में आपने फॉर्म डाला है या फिर फॉर्म डालने वाले हो और आपके मन में ये शंका है कि हमारे यहाँ सीट नहीं है, ठीक है, शंका के आप तो वो कंफर्म है, जैसे ही आपने देखा होगा वो नोटिफिकेशन, और उस नोटिफिकेशन में ये चीज क्लियर होगी कि आपके यहाँ कितनी सीट है, किस कैटेगरी में कितनी सीट है, वो सारी चीजें क्लियर होंगी। Is that clear? तो अगर सीट नहीं है तो यार एज यूजुअल बात है कि सीट नहीं होने पर आपका एग्जाम तो हो जाएगा, ठीक है, और फॉर्म भी एक्सेप्ट हो जाएगा, लेकिन फिर एडमिशन नहीं होगा। कुछ लोग ये पूछ रहे थे कि क्या हमारा एडमिशन दूसरे जिले में हो सकता है? भैया दूसरे जिले में नहीं होगा एडमिशन, ठीक है। सेम डिस्ट्रिक्ट रूल यहाँ भी लागू होता है, सेम यही चीज कैटेगरी में भी लागू होती है कि अगर आपकी कैटेगरी में सीट नहीं है और आप चाहते हो कि हमारा एडमिशन हो जाए तो वहां पर भी आपका एडमिशन नहीं होगा। सिंपल सी बात है यार, जिस चीज के लिए सीट नहीं है तो वहां पर आपका एडमिशन कैसे होगा। तो ये सवाल जो पूछ रहे थे कि हमारा एडमिशन होगा कि नहीं होगा, तो उनके लिए बस यही कहना है कि फॉर्म डाल दो एक्सपीरियंस के लिए और अपनी तैयारी के लिए, आगे भविष्य में आपको वो फायदा करेगी, लेकिन एडमिशन नहीं होगा, जहां तक मेरा मानना है और मेरी जहां तक बात हुई है। तो दोस्तों, I hope एक छोटा सा वीडियो आप शेयर करेंगे, जैसा भी बनाया हो आप शेयर जरूर करिएगा, क्योंकि समय नहीं है, मैं बैठ कर भी इसमें वीडियो नहीं बना पा रहा हूँ। ग्यारह तारीख के बाद फ्री हो जाऊंगा और उसके बाद फिर आपसे रेगुलर टच में रहूंगा। जय हिंद।